नमस्कार दोस्ताओं आज का वीडियो बहुत ही स्पीसल होने वाला है क्योंकि आज का वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के बारे में जो यह जानना चाहते हैं कि हमारे मोबाइल में कौन-कौन से एप्स होने चाहिए जो हमारी स्टूडेंट लाइफ के अंदर बहुत ही कुछ उन ही apps के बारे में जिनको अपने mobile में रखने से student को बहुत ही ज़्यादा help होगा जो उनकी हर समय मदद करने में बहुत ही जरूरी होगा तो कुछ ऐसे apps भी हैं play store में जिनको आप अपने mobile में install करके उन apps का use करके आप अपने student life को एक कदम आगे ले जा सकते हो उनसे आप multiple knowledge भी गेंज कर सकते हो जो आपकी डेली life में बहुत ही यूज आएगी तो आपका ज्यादा time ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं नंबर फाइब पोजिशन पर हैं slide share लिंकेंड इंडिया slide share एप जो हमें professional content देता हैं कि जैसे infographical और documental या presentation वीडियो किसी भी तरह का presentation हम इस app के एप से बना सकते हैं हमारी student life में सबसे बड़ी मुसीबत मानो तो या सबसे बड़ा tension मानो तो यह होता है कि हर रोज नए project नए design के साथ कैसे दे तो यह Lincoln India app आपको एक अच्छा material प्रोवाइड करता है जिनकी help से आप अच्छे अच्छे नए design के presentation बनाएंगे जिनकी help से आप अपने teachers को आप अपने school life में बहुत ही आगे जाओगे तो जिनसे आपको benefit भी होगा नंबर जो 4 question पर है वो है हमारा app Quora यहाँ एक सवाल जवाब वाली website है इसमें लोग सवाल पूछते हैं और जवाब देख सकते हैं और इसमें हम बदलाओ भी कर सकते हैं जो हमने जवाब दिये या सवाल पूछों से हम बदलाओ भी कर सकते हैं इसका जो प्रकासन है वो इवरा इंक ने किया था इसका मुख्याल है कैलिपपोर्निया में है यह जो company थी वो शुरुवात में तो जून 2009 में बंद गई थी पर इसे देंगे तो अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो आप किसी को पूछ नहीं सकते हो तो आप यहां पर पूछ सकते हो और आपका यहां पर सही जवाब मिलेगा तो यह उन इस्टुडेंट के लिए बहुत ही अच्छा है जो क्लास में कम बोलते हैं जिनको मन में साइट से बहतर वर्जन एप में मिल जाता है जिससे आप इजिली फास्ट ट्रेवल कर सकते हो तो यह विकिपीडिया एक मुप्त वे बादारीत और सहयोगी बहुबास सी वीशुकों से एंसाइक्लोपीडिया है जिसके अंदर आप अलग-अलग लेंग्वेज के अंदर कि अलग-अलग टाइप की टॉपिक है जिसको आप विकिपीडिया पर सर्च कर सकते हो इससे जो बनाया हो बनाया है 2001 में जिम्मी वेल्स और नेरी सेंगर ने सुरू किया था और वर्तमान में सब लिखते है इसके बारे में तो आपको नौलेज गैन करना तो इससे बड़ा व इस एप को नमबर टू पोजिशन इसली मिली क्योंकि यह हर परसन के अपनी परसनल लाइफ के अंदर या प्रोफेशनल लाइफ के अंदर बहुत ही यूज होता है क्योंकि इससे आप स्टुडेंट हो चाहिए प्रोफेशनल हो कोई भी इस एप को रखने से अपने जितने भी डोकुमेंट होते हैं उनको आत्वात इनको इसका स्कैन करके PDF फाइल में कर देता है जिससे हमारे डोकुमेंट को ऑनलाइन अपलोड करने में हेल्प मिलती है तो यह स्टुडेंट्स हो चाहिए कोई कंपिटिशन की त्यारी करता हो या कोई बिजनेस वाला हो या प्रो हैं अनकलोड ये एक एक एझुकेशनल टेकनोलजी कमपनी है जो इंडिया के बैंगलोर में हो तो ये इंडिया का ये एप है जो श्टुरेंड के लिए सबसे बेनिफीशल है ये इंडिया में प्री ओंलाइन एझुकेशन प्रोड़ करता हैं आप किसी भी कोस्ट की देते फ्री में वो भी तो इस एप को डाउनलोर करने से आप घर बेटे अलगलग कोसेज की तयारिक कर सकते हैं आप यूपीसी प्रिपरेशन भी कर सकते हैं थेंकी सो मच पर वाचंग दे वीडियो प्ली दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप कोई वीडियो कैसा लगा है आज के लिए बस इतना ही जहिन वंदे मात्रम